तो मैं Hirendra Singh Namrta technical point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं बताने वाला हूं दोस्तों सीएससी से ई डिस्ट्रिक्ट आईडी चालू हो चुकी है, लेकिन चालू होने के लिए दोस्तों अभी कुछ टाइम है, तो उसके लिए आपको फॉर्म भरना होगा। तो पिछले वीडियो में भी मैंने उसी के बारे में बताया था। आज हम बताएंगे दोस्तों सीएससी की जो लिंक होती है वहाँ से वो लिंक क्रिएट हो चुकी है और वो लिंक आपको सबमिट करना है। अगर आप दूसरी आईडी से बनाते हैं, किसी और आईडी से, या आपके पास ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी ही नहीं है, आप सीएससी चलाते हैं, तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आपको जो है दोस्तों सीएससी के माध्यम से आय, जाति, निवास, बर्थ सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, ये सब आपको बनाने को मिलेगा। क्या है पूरी जानकारी, जो भी आपके ग्रुप के ग्रुप बने हुए हैं व्हाट्सएप पर सीएससी के, वहाँ पर वो सूचना आई है। आइए मैं पढ़ के बता देता हूँ और पूरा फॉर्म सबमिट करके बता देता हूँ। अगर आपके ज़िले में भी कुछ ऐसी सूचना है तो आप उस फॉर्म को भरिए, अगर नहीं है तो इस लिंक पर आप जल्दी से इसको अप्लाई करिए और सीएससी से ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी को लीजिए। ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। आप सीएससी के ज़रिए फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा कोई चार्ज नहीं देना है और आप सीएससी के ज़रिए ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी ले पाएंगे। ई डिस्ट्रिक्ट चालू हो रही। तो दोस्तों हमारे ग्रुप में फिर से ये मैसेज आया है और वहाँ पर फॉर्म सबमिट करने के लिए मिलेगा। तो एक मुझे कमेंट किया था कि आप गलत न्यूज़ देते हैं, तो मैं दोस्तों बता दूं आपको, मैं गलत न्यूज़ बिल्कुल भी नहीं देता। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, या हो सकता है बाय the way आपके में भी आया हो या किसी भी ज़िले से आप बिलोंग करते हैं तो इसको आप सबमिट कर दीजिए। यहाँ पर लिखा है आवश्यक सूचना, प्रिय वीएलई, ई डिस्ट्रिक्ट सेवा के इच्छुक वीएलई कृपया निम्नलिखित लिंक के माध्यम से आज ही अपना पंजीकरण करा सकते हैं। स्थान बुक करने के लिए ये लिंक दिया हुआ है। लिंक है H T T P S dot e district U P dot C S C cloud dot in. नियम शर्तें C S C I D आवश्यक है। पहले पाओ पहले, पहले आओ पहले पाओ, इसकी प्राथमिकता के आधार पर दिया जाएगा। जिले से संबंधित पंचायत वार्ड सी एस सी स्थापित केंद्र होना चाहिए। ई डिस्ट्रिक्ट सेवा निःशुल्क है। अन्य पूछताछ के लिए अपने जिला प्रबंधक से संपर्क करें। तो दोस्तों यहाँ पर ये है कि हो सकता है बाय डिफ़ॉल्ट आपकी, मैं जैसे मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ, मेरे में ये लिंक ओपन होगी। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ये कोई फर्जी लिंक नहीं है, यहाँ पर आपको पूरा दिखा रहा है C S C E district U P dot C S C cloud dot in. तो इस वेबसाइट के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। यहाँ पे हेल्प डेस्क सीएससी वालों का लिखा हुआ है, यहाँ पर सीएससी आईडी की, यहाँ पर देखिए लिखा है birth certificate e district e district Uttar Pradesh. यहाँ से बर्थ सर्टिफिकेट हमें बनाने को मिलेगा एंड कास्ट सर्टिफिकेट, बहुत सारी सुविधाएं, डोमिकल सर्टिफिकेट, और देखते जाइए यहाँ पर डेथ सर्टिफिकेट और हैंडीकैप्ड सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट, हैसियत सर्टिफिकेट, भूलेख सर्टिफिकेट, मतलब जो भी हमें सेवाएं यहाँ पर ई डिस्ट्रिक्ट पर मिलती थी। हालांकि ई डिस्ट्रिक्ट में अभी कुछ समय के लिए बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट बंद कर दिया गया था, लेकिन फिर से ये दोस्तों सीएससी में आने के बाद ये जो दूसरी साइड है उस पर चालू कर दिया जाएगा। तो जिनकी आईडी मैपिंग हो चुकी है केवल उन्हीं का यहाँ से लॉगिन होगा। जैसे ये लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट हम करेंगे, अगर हमारी यहाँ से आईडी मैपिंग है, ये हमारी आईडी मैपिंग हो चुकी है, इस वजह से यहाँ पर हमारी आईडी आ रही है। अगर हम लॉगिन करते हैं तो अगर हमारी आईडी मैपिंग नहीं होती है तो वहाँ पर हमारा नॉट ऑथराइजेशन बताएगा, लेकिन ये हमारी हमारी आईडी मैपिंग हो चुकी है इसलिए हमारी ये आईडी लिखी हुई है बीएलई, और यहाँ पर ईमेल आईडी दिए है, ईमेल और लास्ट एक्टिव डेट भी दिया है हमारा, कब एक्टिव हमने ये स्टेटस की देश दिखा रहा है और यूपी। यहाँ पर डिक्लेरेशन है, मैं घोषणा करता हूँ कि मैंने ई डिस्ट्रिक्ट सेवा के लिए C S C S P B के अतिरिक्त किसी अन्य प्रदाता के साथ पंजीकृत नहीं हूँ। मैंने इस डिक्लेरेशन को पढ़ लिया। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो ये जो आपकी इन्फॉर्मेशन है ये आपकी जो है जिला लेवल पर रजिस्ट्रेशन के लिए। अब यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन भरना होगा, जो भी आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। चलिए हम अपना जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। यहाँ भी अपना नाम डालना है, यहाँ पर पूरा नाम डालना है, जो भी आपका पूरा नाम हो। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर सी एस सी I D डाल दें। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट है, हमारा डिस्ट्रिक्ट भी सेलेक्ट है क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट से। अब यहाँ पर हमें ब्लॉक सेलेक्ट करना होगा, हमने ब्लॉक सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद gram panchayat का नाम डालना होगा, जो भी आपकी gram panchayat है। मैं चलिए यहाँ से gram panchayat को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद विलेज का नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। चलिए मैंने यहाँ पर विलेज का भी सिलेक्ट कर लिया। Are you registered working e district service UP? No.
इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास रेफरेंस आईडी, सीएससी आईडी और ये हमारे पास नोटिफिकेशन आ चुका होगा। पे पर क्लिक करेंगे। अब इसमें कुछ पेमेंट भी रखा गया है। पेमेंट है वन रुपीज़ का, तो हम इसको पेमेंट कर देते हैं। यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है, वॉलेट का पिन डाल देना है, जो भी आपका वॉलेट का पिन हो। इसके बाद एक रुपये अठारह पैसे का हम पेमेंट यहाँ पर कर देंगे। ये हमारा पेमेंट भी हो चुका है यहाँ से और ये हमारी रेफरेंस आईडी आ चुकी है। इसको हम नोट कर लेंगे, इसको सेव कर लेंगे। हम कंट्रोल पी करके इसको यहाँ से क्या करते हैं, इसको सेव कर लेते हैं पीडीएफ में। तो इस तरीके से आप दोस्तों ई डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही आप आएंगे तब आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching you. नमस्कार।